हेलो एवरीवन, ऐसे तो indoor plants की लिस्ट बहुत लंबी है, बट आज मैं लेकर आई हूँ सबसे हार्डी 12 indoor plants जो कि आप लो लाइट कंडीशंस में भी बहुत अच्छे से ग्रो कर सकते हैं। इन सब प्लांट्स को मैं आज एक पर्टिकुलर ऑर्डर में डिस्कस करने वाली हूँ। सबसे पहले उन प्लांट्स के साथ स्टार्ट करेंगे जो कि कम हार्डी हैं और थोड़ी सी मीडियम लाइट उनको चाहिए, और बढ़ते हुए जाएंगे उन प्लांट्स की तरफ जो कि सबसे ज़्यादा हार्डी हैं और बिल्कुल लो लाइट में भी वो बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं और बहुत अच्छे से सर्वाइव करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार, मैं हूं Pooja Sharma and welcome to my YouTube channel Ek Nayi Subah। Before starting on the plants, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें अलॉन्ग विद द बेल, और अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं अब low light indoor plants के साथ। अगर आप नेचर को अपने रूम तक लेकर आ रहे हैं तो उसके लिए कुछ रूल्स तो आपको फॉलो करने पड़ेंगे। तो अभी मैं पहले आपको बताऊंगी कुछ टिप्स जो कि आपको हेल्पफुल रहेंगे आपके indoor plants की केयर करने के लिए, जिसमें सबसे पहले है वाटरिंग। Indoor plants को बहुत ही रेयरली हमें वाटरिंग करनी होती है। जब तक आप उसकी सोइल को पूरी तरह से ड्राई ना देखें आप उसे वाटरिंग ना करें। Indoor plants के ख़राब होने का सबसे बड़ा रीज़न जो है वो यही होता है कि हम उसे, अ, आउटडोर प्लांट्स की तरह ही उन्हें भी रेगुलर वाटरिंग करते रहते हैं और उससे उसमें रूट रॉट की प्रॉब्लम हो जाती है और वो प्लांट आपके ख़राब हो जाते हैं। दूसरी बात, अ, अमाउंट ऑफ लाइट, जितना अमाउंट ऑफ लाइट एक प्लांट को चाहिए हमें वो प्रोवाइड करवाना है। अगर आप एक मीडियम लाइट के प्लांट को लो लाइट में लेके जा रहे हैं तो उसके लिए आपको उसे थोड़े-थोड़े दिनों के बाद, कुछ दिनों के इंटरवल के बाद बाहर लेके आना है। जैसे अगर कोई प्लांट ब्राइट लाइट चाहता है, आपने मीडियम में रखा हुआ है, तो उसे 1 वीक और 10 डेज़ के इंटरवल के बाद आप उसे बाहर लेके आएँ ताकि वो फ्रेश एयर ले ले और अपना फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस जो है वो अच्छे से, अ, कर सके और सर्वाइव करने के लिए प्रॉपर एनर्जी गेन कर सके। और प्लांट्स को बाहर लेके आने का भी एक रूल होता है कि आप उन्हें शाम के वक्त बाहर निकालें। जब एक प्लांट बहुत ही ठंडी ठंडी अंधेरी सी जगह पे पड़ा होता है और आप इमीडिएटली उसे दोपहर की धूप में बाहर ले आएंगे और बहुत सारी रोशनी और गर्मी उसे झेलनी पड़ेगी तो प्लांट एक शॉक में चले जाते हैं। इसलिए प्लांट को जब भी आपने बाहर लेके आना है indoor plants को, तो शाम के वक्त लेके आएँ। रात भर वो बाहर रहेंगे और अपने आप को बाहर के इन्वायरमेंट में ढाल लेंगे। सुबह जब धीरे-धीरे टेम्परेचर रेज होगा तो वो उसमें खुद को एडजस्ट कर लेते हैं। तो जो थोड़े कम हार्डी प्लांट्स हैं उन्हें आप 1 वीक और 10 डेज़ के इंटरवल के बाद बाहर लेके आ सकते हैं और 2-3 दिन के लिए आप उन्हें फिर बाहर ही रहने दीजिए। और जो प्लांट्स ज़्यादा हार्डी हैं उन्हें आप 20 टू 30 डेज़ के बाद 2-3 दिन के लिए बाहर लेके आ सकते हैं। For your reference let's see what I call a low light and medium light space, and this is what I call extremely low light space, and this one is low light space, medium light And this one is the bright light area. Indoor plants बहुत ही अच्छा ऑप्शन होता है आपकी इनर स्पेसेस को डेकोरेट करने के लिए और ये बहुत ही अच्छे एयर प्यूरीफायर भी होते हैं जिसकी वजह से हमें इन्हें इंडोर ज़रूर रखना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले प्लांट के साथ जिसे मैंने रखा है नंबर ट्वेल्व पे, जो कि है पीस लिली का plant. Peace lily indoor flowering plant है जो कि ब्राइट लाइट में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है, बट ये लो टू मीडियम लाइट में भी बहुत अच्छी सी सर्वाइव करता है, बहुत अच्छी ग्रोथ करता है, अपने पप्स भी प्रोड्यूस करता है। तो ये भी एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है इंडोर स्पेस के लिए। बहुत ही अच्छी लश ग्रीन कलर की इसकी लीव्स होती हैं। मेरे पास काफ़ी बड़ा एक पीस लिली का प्लांट है इंडोर और वो काफ़ी अच्छे पप्स भी प्रोड्यूस कर रहा है, जिसमें से एक पप मैंने अलग से निकाल के इसे सेपरेट करके प्रोपागेट भी किया है। तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है अगर आप मीडियम टू लो लाइट में कोई ग्रीनरी के लिए कोई प्लांट अगर ग्रो करना चाहते हैं। अगर आपको फ्लावर चाहिए तो फिर आपको इसे ब्राइट लाइट में शिफ्ट करना पड़ेगा। नंबर इलेवन पे मैंने रखा है स्पाइडर प्लांट को, जो कि बहुत ही हार्डी प्लांट है। आप देख सकते हैं इसकी वेरीगेटेड वैरायटी भी आती है, ग्रीन वैरायटी भी आती है। स्पाइडर प्लांट के ऊपर ऑलरेडी मेरा एक वीडियो है, आप इसकी केयर के लिए वो देख सकते हैं। ये प्लांट भी बहुत ही हार्डी प्लांट है और सबसे अच्छी बात कि ये ओवर वाटरिंग और अंडर वाटरिंग को बहुत अच्छे से हैंडल कर लेता है। जिस पॉट में मैंने इसे लगाया हुआ है इसके अंदर बिल्कुल भी ड्रेनेज होल नहीं है, बट फिर भी ये काफ़ी अच्छी ग्रोथ कर रहा है, काफ़ी टाइम से ये इसी पॉट के अंदर है और ये मीडियम टू लो लाइट के अंदर बहुत अच्छे से सर्वाइव कर जाता है। तो अगर आपके रूम में विंडो से सनलाइट नहीं आती है तो आप स्पाइडर प्लांट को ग्रो कर सकते हैं। नंबर टेन पे आता है एग्लोनिमा का प्लांट। एग्लोनिमा की काफ़ी सारी वैरायटीज़ आपको मिल जाती हैं, जैसे कि ये है सिल्वर क्वीन, यहाँ पे वेरीगेटेड ग्रीन है, ऐसे ही पिंक वैरायटीज़ भी आती हैं, pink aglaonema, lipstick aglaonema. But जो कलरफुल एग्लोनिमा है पिंक कलर्स में, उनको थोड़ी सी ब्राइट लाइट चाहिए अपने कलर्स को मेंटेन करने के लिए। तो green ones are the more hardy than the coloured aglaonemas. तो इसलिए लो लाइट में ग्रो करने के लिए एग्लोनिमा की ग्रीन वैरायटी सबसे अच्छी है। अगर आप थोड़ी सी मीडियम लाइट प्रोवाइड करवा सकते हैं तो सिल्वर क्वीन का ऑप्शन भी काफ़ी अच्छा है। और अगर ब्राइट लाइट आपके इंडोर स्पेस में आती है तो कलरफुल एग्लोनिमास भी आप ट्राई कर सकते हैं। नंबर नाइन पे आता है डाइफनबीशिया का plant with the beautiful broad leaves. ये भी प्लांट बहुत ही हार्डी प्लांट है और ये मीडियम लाइट में बहुत अच्छे से ग्रो करता है। इसकी प्रोपगेशन भी काफ़ी इजी होती है, तो इसे भी आप इंडोर स्पेस के लिए ट्राई कर सकते हैं। नंबर एट पे आता है बोस्टन फर्न का प्लांट। फर्न्स की सब वैरायटीज़ में से बोस्टन फर्न सबसे हार्डी प्लांट है और इसे आप इंडोर स्पेस के लिए ट्राई कर सकते हैं। इसको बहुत ज़्यादा ब्राइट लाइट की ज़रूरत नहीं होती ग्रो करने के लिए, मीडियम टू लो लाइट में भी ये बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है। हाँ, इसे ह्यूमिडिटी लेवल अच्छा चाहिए अपनी अच्छी ग्रोथ के लिए, तो आप इसे बाथरूम्स में भी रख सकते हैं। बाथरूम में ये बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है क्योंकि वहाँ पर अक्सर पानी रहता है तो ह्यूमिडिटी लेवल काफ़ी अच्छा होता है। तो बोस्टन फर्न जो है वो काफ़ी हार्डी प्लांट है ट्राई करने के लिए। नंबर सेवन पे आता है ज़ैनाडू का प्लांट, जिसकी बहुत ही अच्छी ऐसे कटवर्क की लीव्स होती हैं।
ये बहुत ही अच्छा लो लाइट प्लांट है। लो लाइट में भी ये बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है। इनिशियल डेज़ में जब मैंने नया नया ये प्लांट लिया था तो मैंने इसे मॉर्निंग सनलाइट में रखा हुआ था तो बहुत जल्दी इसकी लीव्स जो है वो बर्न होना शुरू हो जाती हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा डायरेक्ट सन अगर इसके ऊपर मॉर्निंग का भी पड़े तब भी इसकी लीव्स बर्न होना शुरू हो जाती हैं। तो ये लो लाइट के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। मैंने बहुत टाइम से इसे एक लो लाइट कॉर्नर में रखा हुआ है और ये बहुत अच्छी ग्रोथ वहाँ पर भी कर रहा है। काफ़ी सारे न्यू लीव्स भी निकली हैं और न्यू शूट आप इसके बीच में देख भी सकते हैं। तो अगर आपके रूम में मीडियम टू लो लाइट भी आती है, तब भी ये प्लांट बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है। नंबर सिक्स पे आता है इंग्लिश आईवी का प्लांट। इसकी दो वैरायटीज़ मिल जाती हैं, एक प्रॉपर ग्रीन शेड में और एक ये वेरीगेटेड वैरायटी। ये दोनों ही बहुत हार्डी हैं, इंडोर स्पेस के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। लो लाइट में भी ये बहुत अच्छे से सर्वाइव करते हैं और हैंगिंग बास्केट के लिए भी ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। अगर आप अपनी इंडोर स्पेस में कहीं पे हैंगिंग बास्केट्स लगाना चाहते हैं तो English ivy and Boston fern उसके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। नंबर फाइव पे आता है लकी बैम्बू का प्लांट, जो कि लो लाइट में बहुत ही अच्छे से चलता है। आई रिकमेंड कि आप इसे पानी में ग्रो करें। पानी के अंदर ये बहुत अच्छे से रहता है, बस रेगुलरली उसका वाटर आपको चेंज करना होता है और लो लाइट में भी ये बहुत अच्छे से चलता है। नंबर फोर पे आता है पोथोस का प्लांट, जिसे हम मनी प्लांट के नाम से भी जानते हैं। ये इसकी सबसे कॉमन वैरायटी है और ये सबसे हार्डी वैरायटी है पोथोस की। इसे आप इंडोर अच्छे से ग्रो कर सकते हैं और लो लाइट में भी ये बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है। आप इसे वाटर में भी ग्रो कर सकते हैं और सॉइल में भी, दोनों ही तरीके से ये बहुत अच्छे से ये इंडोर स्पेस में ग्रो करता है। नंबर थ्री पे आता है सिंगोनियम का प्लांट। सिंगोनियम की काफ़ी सारी वैरायटीज़ आती हैं, बड़ी लीव्स में, छोटी लीव्स में, वेरीगेटेड ग्रीन, पिंक सिंगोनियम, काफ़ी सारी वैरायटीज़ आपको मिल जाती हैं नर्सरीज़ में। और सबसे हार्डी जो प्लांट है वो है ये। सिंगोनियम की कोई भी वैरायटी आप इंडोर रख सकते हैं, बस जो पिंक सिंगोनियम है उसे अपना कलर मेंटेन करने के लिए थोड़ी सी ब्राइट लाइट चाहिए होगी। अगर आप उसे लो लाइट में रखेंगे तो उसका कलर चला जाएगा। तो बाकी के जो सिंगोनियम है उनमें से कोई भी वैरायटी आप इंडोर रखें, ये बहुत हार्डी प्लांट है, इसको प्रोपागेट करना भी बहुत ईजी है। यहाँ से नोड एरिया से आप इसे कट करके ईजिली प्रोपागेट कर सकते हैं। आप इसे पानी में भी लगा सकते हैं, पानी में भी इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है। मैंने काफ़ी टाइम से दो तीन कटिंग्स को पानी में लगाया हुआ है, वहाँ पे उसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी है और न्यू लीव्स भी उसमें से निकल रही हैं। लीव्स का साइज़ थोड़ा छोटा ज़रूर हो जाएगा और आपको फ्रिक्वेंटली वाटर चेंज करना पड़ेगा अगर आप उसे पानी में लगा रहे हैं तो। तो दोनों ही तरीक़ों से सिंगोनियम को आप इंडोर लगा सकते हैं, in water and in soil also, और ये लो लाइट में बहुत अच्छे से सर्वाइव करते हैं। नंबर टू पे आता है जीजी प्लांट। जीजी प्लांट की दो वैरायटीज़ आती हैं, एक ये ग्रीन वन और एक ब्लैक वैरायटी भी आती है। तो ये जो वैरायटीज़ हैं जीजी प्लांट की, दोनों वैरायटीज़ ये लो लाइट में बहुत ही अच्छे से सर्वाइव करती हैं। ये मेरा जीजी का इंडोर प्लांट ही है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कैसे इसकी न्यू फ्रेश लीव्स निकल रही हैं इंडोर स्पेस में भी, और यहाँ से कुछ और न्यू लीव्स भी, यहाँ से न्यू शूट्स भी आना शुरू हो गए हैं। तो काफ़ी अच्छी ग्रोथ ये इंडोर कर रहा है in a very low space. बहुत ही हार्डी प्लांट है ये, बहुत अच्छे से लो लाइट में सर्वाइव करेगा विदाउट एनी कंप्लेंट। बस इसमें ओवर वाटरिंग की प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। बहुत अच्छा सैंडी सॉइल मिक्सचर इसके लिए अगर प्रिपेयर करेंगे तो वाटर लॉगिंग की प्रॉब्लम इसमें नहीं होगी और आपको इसमें वाटर तभी देना है जब इसकी सॉइल कम्प्लीटली ड्राई हो चुकी हो। इसकी केयर के ऊपर भी ऑलरेडी मेरा एक वीडियो है जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि कैसे आप अपनी जीजी प्लांट की केयर कर सकते हैं और अगर आप उसे इंडोर रखते हैं तो कैसे आपको उसकी केयर करनी है। नंबर वन पे आता है सबसे हार्डी प्लांट जिसे मैंने अपने घर के सबसे डार्केस्ट कॉर्नर पे रखा हुआ है, that is the Sansevieria. Sansevieria की सारी वैरायटीज़ बहुत ही हार्डी हैं और जो मैंने इंडोर रखा हुआ है वो ये वैरायटी है और उसके अलावा ये भी एक वैरायटी है जो मैंने इंडोर रखी हुई है। ये सब बहुत ही अच्छे से सर्वाइव कर रही हैं। आप देखिए कैसे ये अच्छे से ब्यूटीफुली ग्रो कर रहा है, नई लीव्स भी इसकी निकलनी शुरू हो गई हैं। उसके अलावा ये एक वैरायटी है सेंसेवेरिया की। अगर आपको छोटी वैरायटीज़ छोटी हाइट पे टेबल के ऊपर कुछ ग्रो करना है तो ये आप दोनों वैरायटीज़ ट्राई कर सकते हैं सेंसेवेरिया की। ये लो लाइट में भी बहुत ही अच्छे से सर्वाइव कर रही हैं। और अगर आपको अपने कॉर्नर के लिए कोई प्लांट चाहिए, थोड़ा सा हाइट के लिए जो प्लांट चाहिए, तो उसके लिए आप इसकी ये हाइट वाली ये दोनों वैरायटीज़ जो हैं सेंसेवेरिया की, इनको आप इजीली ग्रो कर सकते हैं। तो ये बहुत ही हार्डी प्लांट है। इसको भी आप सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखना है कि इसकी सोइल को हमेशा ड्राई रखना है। बहुत बहुत लंबे टाइम के बाद हमें इसे वाटरिंग करने की ज़रूरत पड़ती है। मैं यूजुअली वन मंथ के बाद अपने सेंसेवेरियाज़ को वाटरिंग करती हूँ, बट वाटरिंग कब करनी है, कितने टाइम के इंटरवल के बाद करनी है, वो एरिया टू एरिया वेरी करता रहता है एंड वेदर टू वेदर वो सब चेंज होता रहता है। जैसे गर्मियों में हमें जल्दी वाटरिंग करने की ज़रूरत पड़ती है और विंटर्स में ज़्यादातर प्लांट्स डोमेंसी में होते हैं तो बहुत रेयरली हमें उनको वाटरिंग करनी होती है। तो वो चीज़ आपको खुद से फाइंड आउट करनी पड़ेगी। इस तरह से आप अपनी फिंगर पोट में डालें, अगर इस तरीके से सोइल जो है आपकी फिंगर के ऊपर स्टिक हो रही है, मतलब अभी आपको वाटरिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है। और अगर आपकी सॉइल कम्प्लीटली ड्राई हो जाए तब आप वाटरिंग कर सकते हैं। तो ये थे वो 12 most hardy low light indoor plants. आप अपनी इनर स्पेस को डेकोरेट करने के लिए इनमें से कोई भी प्लांट जो है वो ग्रो कर सकते हैं। अपनी लाइटिंग कंडीशंस के अकॉर्डिंग भी आप प्लांट को चूज़ कर सकते हैं कि आप कौन सा प्लांट ग्रो करना चाहते हैं। तो आई होप आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन प्रेस करें फॉर द लेटेस्ट नोटिफिकेशंस। धन्यवाद।